विल्कम टो इजीफूटमेकिंग डोट कॉम आज हम बनाने चारें मैंगो हल्वा बहुत ही क्विक और बहुत ही इज़ी तरीके से आप सभी को पता है कि मैंगो कई तरह के फ्लेवर में आता है और उसका सारा फ्लेवर लगभग सभी को पसंद आता है बट अगर आप मैंगो क अगरें के लिए फ्लेवर को थोड़ा सा चेंज करना चाहते हैं कुछ नया ट्राइब करना चाहते हैं तो आप बनाके देखें आपको बहुत ही पसंद आएगा हम मैंगो हल्वा में थोड़े से कुछ चीज़ों पर यूज करेंगे ड्राइफू्ट थोड़ा सा रवा हम होने के लिए थोड़ा सा गी डालेंगे वन टीस्पोन गीए हमारे गरम हो चुका है हम इसमें दो इलाइची का तड़का लगांगे इसको हमने कोट लिया है दिसके दान फीद्बरे शोचोगी है दूनों दाल देंगे, यह हमने 3 टेबल इस्पून रवा लिया है, नॉर्मल रवा है, नाहीं बहुत बारिक, नाहीं बहुत मॉता, लाइट ब्राउन होने तक हम इसको भूलेंगे, अच्छे से, रवा हमारा लाइट ब्राउन हो चुका है, इसका अरोमा पूरे किचन में फैल चुका है, अब हम फ्लेम को बिलकुल लो कर देंगे, अधरवाइस यह जल सकता है, और इस रवा को हम इस प्लेट में निकाल रवा को थोड़ा सा ऐसे फैला के रख देंगे, एक साइट में, फ्लेम को हम बिलकुल लोई रखेंगे, क्योंकि कड़ाई हमारी गरम हो चुकी है काफी, यह हमने मैंगो प्योरी बनाई है, एक मैंगो लिया था, नेलम मैंगो, जिसको हमने अच्छे से वाश करके, कट करक रखते हैं, तो उसका रिसा अलग हो जाएगा, तो अब हम इस मैंगो प्योरी को इस कड़ाई में डाल देंगे, डारेक्ट, रेम को मीडियम हाई करेंगे, और कंटीनी चलाते रहेंगे, हम शुगर का यूज नहीं कर रहे हैं, अगर आप मीठा ज्यादा पसंद करते हैं, तो शुगर का यूज कीजिएगा, अधरवाइस नहीं, हम इसमें थोड़ा सा कंडेंस्ट मिल्क का यूज करेंगे, कंडेंस्ट मिल्क में अल्रेड़ी थोड़ी से शुगर रहती है, एक निट तक हमने मैंगो को इह में चलाया, अब हम इसमें कंडेंस्ट मिल्क डालेंगे हमने 2 टेबल स्पन कंडेंस्ट मिल्क लिया है फ्लेम ध्यान रखेंगे मीडियम हाई होना चाहिए फुल पे नहीं होना चाहिए कंडेंस्ट मिल्क डालके हमने एक नट तक अच्छे से चला लिया अब हम इसमें काव मिल्क भी डालेंगे वन टीकप अभी हम फ्लेम को फुल कर सकते हैं और अच्छे से मिक्स हो जाने तक हम सारी चीजों को अच्छे से चलाएंगे इसी डियरेशन में हम कुछ कटिवे ड्राइफूट से डालेंगे जिसमें हमने काजू बदाम पिस्ताल ले रखा है एक पिंच केसर के धागे डालेंगे केसर हमने डालें फ्लेवर के लिए और कलर के लिए थोड़ असान केसर का कलर डालेंगे केसर का कलर हमने 5-6 ट्रॉप डाल दिया है ताकि इसका कलर उभर के आए अगर आप नहीं डालना चाहते तो कोई बात नहीं ना डालें दो मिनट तक हमने सारी सुजों को अच्छे से मिक्स के आप देख सकते हैं बलबले आने स्टार्ट हो गए हैं फ्लेम को में फ्रेस से मीडियम करेंगे और यह रवर डाल देंगे सारा और अच्छे से मिक्स कर देंगे हैं हमने साइट के सारी चीजे बहुत कम मात्रा में लिए मैंगो जागा लिया है ताकि मैंगो का फ्लेवर उभर कर आये आप देख सकते हैं हल्वा हमारा बिल्कुल तीफ होने लगा है अब थोड़ा साम इसमें घीर डालेंगे वन टीस्पून गयास ऑफ कर देते हैं हल्वा हमारा रेडी है सर्व करने के लिए पर अब हम हल्वा को सर्थ करमा गरम मैंगो हल्वा बन के तयार है इसमें थोड़ा सा गानिश करेंगे गानिश करने के लिए थोड़ा सा काजू रखतेंगे और यह कुछ कटी हुए पिस्ता और बदाम बहुत ही क्रिक तरीके से मैंगो हल्वा बन के तयार हो गया है आप भी इसको एक बार ट्राइ करें आपको यह बहुत ही टेस्टी लगेगा और अगर आपको यह अच्छा लगे तो प्लिस लाइक करें शेर करें सब्सक्राइब क बहुत है